हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों जीपीटी हेल्थ केयर का IPO इस IPO में अप्लाई करने के लिए आज की तारीख में दूसरा दिन था। अब सोमवार को इस IPO में अप्लाई करने के लिए आखिरी दिन होगा, तो इस पर हमारा फाइनल डिसीजन क्या है वो हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। उसके अलावा दोस्तों जूनिपर होटल्स का IPO, उसको बहुत कम सब्सक्रिप्शन देखने को मिला, उसके बारे में भी जानकारी लेंगे। उसके अलावा दोस्तों एक्सिकॉम, प्लेटिनम, इन दोनों IPO की ग्रे मार्केट के अंदर बहुत ही शानदार डिमांड चल रही है, उसके बारे में भी जानकारी लेंगे। और बाकी सारे जो आईपीओज हैं, अभी भारत InVIT मतलब लोग इसके बारे में चर्चा कर रहे हैं कि ये IPO अलग टाइप का नजर आ रहा है, तो उसके बारे में भी जानकारी लेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram, Instagram और Free में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। सबसे पहले दोस्तों एक्सिकॉम टेली सिस्टम का IPO, जिसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम बहुत ही शानदार चल रहा है, करीब करीब एक सौ दस रुपए पर शेयर इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम आज की तारीख में बता रहा है। तो बढ़िया डिमांड है, सौ शेयर्स का लॉट है, ग्यारह हजार रुपए जैसा हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज अठहत्तर परसेंट, करीब करीब अस्सी परसेंट, एटी परसेंट जैसी डिमांड है। तो बहुत ही बढ़िया डिमांड चल रही है इस IPO की। और ईवी से रिलेटेड ये प्रोडक्ट्स बनाती है। रिव्यू का वीडियो जल्दी ही आपको मिल जाएगा, लगभग मैं कोशिश करूंगा कि कल सुबह तक आपको इसके रिव्यू का वीडियो मिल जाए, तो आपको रिव्यू का वीडियो मिल जाएगा जल्दी ही। और डिमांड काफ़ी शानदार चल रही है। आप में से कौन कौन से लोग इस IPO में अप्लाई करने के लिए एक्साइटेड है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं भी पर्सनली बहुत एक्साइटेड हूँ। फिर दोस्तों Platinum Industries का IPO, उसकी भी डिमांड बहुत ही शानदार चल रही है और आज इसका एग्जैक्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम भी आ गया है नब्बे मतलब नाइन्टी रुपीज पर शेयर, एटी सेवन शेयर मतलब सत्तासी शेयर्स का ये लॉट है। तो सात हजार आठ सौ तीस रुपये हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज करीब करीब पचास परसेंट से ऊपर का ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। डिमांड बहुत ही शानदार है, मतलब इस IPO की डिमांड अच्छी रह सकती है। तो मैंने आपको कहा भी था कि ये दो तीन अपकमिंग IPO है जिनकी डिमांड बहुत ही शानदार रहेगी, इसीलिए मेरा ज़्यादा इरादा है कि भाई अच्छे IPO आएँ, उनके अंदर हम रिस्क लें। और पर्सनली अभी Juniper IPO उनकी डिमांड थोड़ी सी कम चल रही है और इसके रिव्यू का वीडियो भी मैं कोशिश करूंगा कि कल तक आ जाए। फिर दोस्तों Bharat highway InvIT IPO, अब ये InVIT मतलब I N V I T मतलब ये चीज़ क्या है, तो InVIT या I N V I T जो भी कहें, ये होता है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। अब ये होता है जैसे REIT कैसे होता है, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। अब काफ़ी लोगों को दोनों ही नहीं पता होगा। तो इसके अंदर क्या होता है कि भाई जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे प्रोजेक्ट्स होते हैं, कोई भी कंपनी इंफ्रास्ट्रक्चर के काम करती है, तो InVIT के थ्रू क्या है कि हम पैसे लगाते हैं ऐसे IPOs के अंदर। तो क्या है कि जो इनके प्रोजेक्ट्स वगैरह हैं वहां पर हमारे पैसे लगते हैं, एज ए पार्टनर हम काम करते हैं, मतलब ये हम पार्टनर बन जाते हैं, पैसे जितने भी इन्वेस्ट किए उस हिसाब से हम इसके पार्टनर बन जाते हैं।
और जिस हिसाब से हमारे पास शेयर होल्डिंग होती है, मतलब शेयर जिस हिसाब से भी हमारे पास होते हैं, तो हमको उसका डिविडेंड मिलता रहता है। मतलब जितना भी कंपनी को प्रॉफिट हुआ तो उसका प्रॉफिट का हिस्सा अलग अलग इन्वेस्टर्स में थोड़ा थोड़ा करके बांट देगी। तो मतलब हमारे डिविडेंड के रूप में इसके अंदर इनकम होती रहती है। सालाना करीब करीब मैंने देखा है कि ज़्यादा तो नहीं होती, आठ से बारह परसेंट के बीच में देखने को मिली है, इससे ज़्यादा मुझे देखने को नहीं मिली है। ज़्यादातर अभी डिविडेंड के अंदर तो ज़्यादा स्टॉक अभी जो चल रहा है वो वेदांता आगे चल रहा है, मतलब वो तीस से चालीस परसेंट जैसा डिविडेंड मिल जाता है। बाकी अदर स्टॉक्स भी हैं, पर इसके अंदर डिविडेंड के रूप में ज़्यादा इनकम देखने को मिलती है। और मैंने जनरली ऐसे स्टॉक देखे हैं, आर ई I T stocks कहें या InvIT स्टॉक्स कहें, इनके अंदर ज़्यादा शेयर के अंदर भी ग्रोथ देखने को नहीं मिलती है। मतलब तीस चालीस परसेंट ग्रोथ हुई, फिर उसके बाद डाउन हो जाता है, फिर वापस सेम की सेम लगभग प्राइस चलने लगती है। मैंने देखा मान लो कोई भी शेयर प्राइस सौ रुपये के अंदर लॉन्च हुआ, फिर ज़्यादा से ज़्यादा एक सौ चालीस गया, फिर वापस नीचे आ गया और फिर वापस वही सौ, एक सौ दस उसके आसपास मूव करता है। मतलब रिटर्न की बात कहें, ओवरऑल रिटर्न सालाना ज़्यादा मैंने नहीं देखे हैं। बस हाँ है कि डिविडेंड के रूप में सालाना फिक्स इनकम मिलती रहती है, तो ये चीज़ है। ऐसा मैंने जनरली देखा है, जरूरी नहीं कि भाई ये अभी ऐसा ही परफॉर्मेंस करे, पर मैंने ऐसा जनरली देखा है, ठीक है। अब ये बात आपको समझ में आ गई कि भारत InvIT ये क्या है, ठीक है। अब इसके अंदर जो पोर्शन रखा गया, क्यूआईबी पोर्शन है 75% का, एनआईआई पोर्शन अब 25% का। इसको लेकर मुझे भी थोड़ा कंफ्यूजन है कि भाई इसके अंदर रिटेल पोर्शन है या नहीं है, मतलब पंद्रह हज़ार वाले लॉट अप्लाई कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, इसकी जानकारी मैं आपको अगले वीडियो के अंदर दे दूंगा, ठीक है। तो क्योंकि मुझे भी थोड़ा देखना पड़ेगा कि भाई इसके रिलेटेड आगे जानकारी पूरी जुटानी पड़ेगी, और जहां तक अभी जानकारी है कि भाई इसके अंदर रिटेल पोर्शन शायद नहीं है। और बात करें इसकी GMP की, तो GMP अभी तक ओपन नहीं हुई है। तो अभी ये जो तीनों ही IPO है काफ़ी एक्साइटेड IPO है, मतलब तीनों में ही मतलब थोड़ा चर्चा बना हुआ है तीनों ही IPO का। अब देखते हैं इनकी एंकल लिस्ट वगैरह कैसी आती है और आने वाले टाइम में ये कैसा परफॉर्मेंस करते हैं। तो मैं रिव्यू वाले वीडियो एक एक करके लाता रहूंगा आपके लिए, इसीलिए हमसे जुड़े रहिए। बेल आइकन पर दबा के रख लीजिए और Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सीधा आपको मिल जाए। Telegram चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। फिर दोस्तों बात करें जूनिपर होल्डर्स के IPO में अप्लाई करने के लिए आखिरी दिन था, ये टोटल कितने गुना सब्सक्राइब हुआ है? तो दोस्तों ये टोटल 2.18 गुना टोटल सब्सक्राइब हुआ है, दो हज़ार एक सौ सत्तावन करोड़ रुपए लगे हैं इस IPO पर। तो बहुत कम सब्सक्रिप्शन है, स्पेशली क्यूआईबीज ने मतलब बचा लिया इसको। एनआईआई पोर्शन तो अंडर सब्सक्राइब रहा है, तो बहुत रिस्क वाला काम रहा जूनिपर होटल्स IPO के लिए। हालांकि एंकर लिस्ट तो अच्छी आई, अब देखते हैं ये परफॉर्मेंस कैसा करता है। और रिटेल पोर्शन एक पॉइंट इकतीस गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। एनआईआई पोर्शन के अंदर तो सबको इसका अलॉटमेंट मिल जाएगा, रिटेल पोर्शन के अंदर मतलब लगभग सबको रिटेल पोर्शन के अंदर भी इसका अलॉटमेंट मिल ही जाएगा। और बात करें इसके ग्रे मार्केट के प्रीमियम की, तो एक परसेंट, मतलब आप यूँ मान के चल सकते हैं कि जीरो GMP चल रही है, कोई भी डिमांड नहीं है इस IPO की। आप में से किन किन लोगों ने इस IPO में अप्लाई किया है कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर दोस्तों जीपीटी हेल्थ केयर का IPO, तो इस IPO में अप्लाई करने के लिए सोमवार को आखिरी दिन है, तो फाइनल डिसीजन क्या है? देखिए दोस्तों फाइनल डिसीजन ये है कि भाई मैं जानकारी आपको दे दूंगा, पर डिसीजन आपको अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाना है, ठीक है। तो अब ये टोटल दो दिन के अंदर जो सब्सक्राइब हुआ है पॉइंट एट फाइव टाइम्स, जीरो पॉइंट पिचासी गुना, मतलब पिचासी परसेंट ही टोटल सब्सक्राइब हुआ है। तीन सौ चौदह करोड़ रुपए लगे हैं इस IPO पर, बहुत कम पैसा लगा है दो दिन के अंदर, मतलब ओवरऑल डिमांड कम नजर आ रही है।
इसके अंदर रिटेल पोर्शन फुल्ली सब्सक्राइब हो गया है, पर बाकी सारे पोर्शन अंडर सब्सक्राइब है, तो ये भी थोड़ा सा चिंताजनक बात है। बाकी हाँ, Juniper IPO से कंपेयर करें तो उससे थोड़ी सी ज़्यादा डिमांड चल रही है। बाकी इसकी GMP मतलब लगभग आठ परसेंट मतलब एट परसेंट के आसपास चल रही है, मतलब पंद्रह रुपये पर शेयर, अस्सी शेयर्स का लॉट है, करीब करीब बारह सौ रुपये हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज आठ मतलब एट परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। तो इस IPO की डिमांड बहुत कम चल रही है। एंकर लिस्ट भी ठीक ठाक है, दस में से छह रेटिंग दे सकते हैं, मतलब खराब भी नहीं है, ठीक ठाक एंकर लिस्ट कह सकते हैं, not bad anchor list. अब तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से तो थोड़ा रिस्क नजर आ रहा है भाई, GMP वगैरह कम है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से पॉजिटिव्स नेगेटिव्स दोनों ही देखते हैं तो उसका सेक्टर बढ़िया है, हॉस्पिटल सेक्टर सदाबहार सेक्टर है, डिमांडिंग सेक्टर है। अगर हॉस्पिटल्स की संख्या बढ़ती है आने वाले टाइम में ऑल इंडिया के अंदर ब्रांचेस धीरे धीरे बढ़ती है तो, तो इसके लिए अच्छी बात होगी। बाकी फाइनेंशियली देखें तो फाइनेंशियली स्ट्रांग है, मतलब इनफ इनफ स्ट्रांग कंपनी कह सकते हैं। R O E R O C अच्छी है, पंद्रह परसेंट से ऊपर की है, और अपने पीयर से भी आर ओ ई आर ओ सी वगैरह ठीक है। और ईस्ट मतलब कोलकाता साइड इसकी अच्छी पकड़ है, मतलब ठीक है। नेगेटिव्स में बात करें तो क्या है कि इसकी वैल्यूएशंस थोड़ी सी और सस्ती करनी चाहिए थी, हालांकि महंगी वैल्यूएशंस नहीं है, थोड़ी सी और सस्ती कर लेते तो बढ़िया रहता। बाकी इसको अभी और ज़्यादा ग्रोथ करनी है तो ऑल इंडिया के अंदर फैलना पड़ेगा, या ईस्ट के अंदर भी ज़्यादा अपनी ब्रांचेस लगानी पड़ेगी, तो थोड़ा ग्रोथ और करनी है तो। बाकी बड़े प्लेयर से कंपेयर करें तो बेड कैपेसिटी थोड़ी सी कम है, हालांकि बेड ऑक्यूपेंसी अच्छी है इसकी, मतलब बेड इसके भरे हुए रहते हैं, और जहाँ पर ये सिचुएटेड है तो वहाँ पर क्या है कि इसकी डिमांड अच्छी है, मतलब ओवरऑल इसका बिजनेस वगैरह ठीक चल रहा है। पर क्या है कि ओवरऑल अभी डिमांड इसकी कम है। मेन चीज़ ये है कि इसकी GMP वगैरह कम चल रही है, सब्सक्रिप्शन कम देखने को मिल रहा है, तो अब लोग ज़्यादातर तो लिस्टिंग गेंस के लिए अप्लाई करते हैं, तो वो अभी हमें देखने को नहीं मिल रहा है। हालांकि ज़्यादा कमी नहीं है, ठीक मतलब ये कंपनी नज़र आ रही है। पर देखिए पर्सनली मेरा तो विचार भाई लिस्टिंग गेंस के लिए ही है, अगर लिस्टिंग गेंस नहीं मिल रहा है तो पर्सनली मुझे थोड़ा इंटरेस्ट कम आ रहा है, और देखूंगा कि भाई आखिरी दिन क्यू आई बीज की तरफ से सब्सक्रिप्शन आता है तो उस हिसाब से भाई अप्लाई करना नहीं करने का डिसीजन मतलब बना सकते हैं। बाकी अभी के लिए ओवरऑल डिमांड कम नज़र आ रही है, तो आप लोग क्या करेंगे, क्या इस IPO में अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थे सारे आज के अपडेट्स। अब दोस्तों बात करें SME IPO के अंदर Purv Flexipack IPO, उसकी डिमांड चल रही है करीब करीब हंड्रेड परसेंट के आसपास। बाकी देखिए दोस्तों GMP वगैरह को देख के डिसीजन ना बनाएं, बाकी सारे फैक्टर्स भी देखें और कोई भी आप डिसीजन बनाएं अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाएं। तो ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी, हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।